Hello everyone, welcome back to my channel guys. आज की इस वीडियो में गाइस हम करने जा रहे हैं हमारा 2000 आपकी 12 का, क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने आपको 2013 का क्वेश्चन पेपर कराया था पीजीटी Geography का, और आज की वीडियो में हम करेंगे 2012 का क्वेश्चन पेपर पीजीटी Geography का। ठीक है, तो वही आपके 90 से 91 से लेके 150 तक क्वेश्चंस होंगे, 60 क्वेश्चंस आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, जो कि फुल डिटेल से हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि 2012 में कैसा क्वेश्चन पेपर आया था और अब की बार आपका कैसा आता है। तो क्वेश्चन नंबर 91 है, आलेखी मापनी में दो इकाइयों में प्रदर्शित दूरी कहलाती है। भाई आलेखी मापनी, इंग्लिश वाला वर्जन देख लो। A graphical scale showing distances in two units is called a. तो सिंपल सी बात है, जो एक ग्राफिकल स्केल होता है ना, उसमें जो टू यूनिट्स के बीच में जो डिस्टेंस होती है, जो दूरियां हैं, वो क्या कहलाती हैं, तो वो आपका आंसर होगा divisional scale, simple scale, comparative scale या स्टेटमेंट स्केल। तो राइट आंसर है गाइस कंपैरेटिव स्केल, यानी तुलनात्मक मापनी। मैंने आपको ये सारे यूट्यूब चैनल पर भी और पेड कोर्स पर भी दोनों पर करवाए हुए हैं। डाइजनल स्केल क्या होता है, सिंपल स्केल क्या होता है, कंपैरेटिव स्केल में क्या होता है और स्टेटमेंट स्केल में क्या होता है। ठीक है, ये सारे आपको पता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 92, भूकंप की उत्पत्ति का बिंदु क्या कहलाता है? यानी जहाँ से आपका ओरिजिन हुआ है, भूकंप पैदा हुआ है, उस पॉइंट्स को हम क्या कहते हैं? तो भाई ये तो सिंपल क्वेश्चन पूछा है, आंसर रहेगा हमारा भूकंप उद्गम केंद्र। इस इंग्लिश वाला देखो फोकस, जिसमें फोकस होना वो आंसर रहेगा भूकंप की उत्पत्ति का पॉइंट या बिंदु। और भूकंपीय तरंगें सबसे पहले किस पर पहुंचती है? एपिसेंटर पर। एपिसेंटर क्या होता है? जहां पर सबसे पहले भूकंप का अनुभव किया जाए या भूकंपीय तरंगों का अनुभव किया जाए या भूकंपीय तरंगों का पता चलता है, भूकंपीय तरंगें सबसे पहले पहुंचती है। तो इन सभी स्टेटमेंट का एक ही आंसर होगा, अधिकेंद्र यानी एपिसेंटर। Got it. Next चलते हैं, वायुमंडल की कौन सी परत दूर संचार के लिए उपयोगी है? तो भाई दूर संचार यानी आपकी टेलीकम्युनिकेशन, तो दूर संचार के लिए तो सभी को पता होगा इसका आंसर है ना, कौन सी? हमारी आयन मंडल, आइनोस्फीयर। आइनोस्फीयर है आपकी, क्योंकि इसमें आपकी रेडियो वो विद्युत तरंगे होती हैं जिनकी वजह से आपका प्रसारण संभव होता है ना, तो आंसर होगा आयन मंडल। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 94, मानव का प्राचीनतम व्यवसाय कौन सा माना जाता है? भाई सबसे पुराना मानव सबसे पहले क्या करता था? तो देखो शिकार की बात करें, करता तो था ठीक है, पर शिकार से भी पहले वो कुछ करता था। खनन की बात करें तो माइनिंग तो बहुत बाद में आई है, माइनिंग तो जब बहुत ही बाद में आई है, तो इससे पहले तो बहुत कुछ हुआ था। एग्रीकल्चर की बात करें तो एग्रीकल्चर भी मनुष्य ने करना बहुत बाद में सीखा था। ठीक है, एक बार उसके गेहूं के दाने खिंड गए थे नदी किनारे, फिर वहाँ से पौधे हो गए, फिर उसने देखा कि इस तरीके से और भी हो गए, तब उसने इस तरीके से करना सीखा था। पर एग्रीकल्चर भी बहुत बाद में, सबसे पहले उसने चीज़ों को इकट्ठा करना सीखा था। वनों से फल मिल गए, फूल मिल गए, नीचे पड़े हुए मिल गए, तो उनको इकट्ठा कर लिया।
उसके बाद धीरे धीरे उसने शिकार करना सीखा, फिर एग्रीकल्चर करना सीखा, ठीक है, और फिर लास्ट में आएगा माइनिंग। तो ऑप्शन नंबर बी रहेगा इसका। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 95, कौन सा क्षेत्र दक्षिण भारत का अन्न भंडार कहलाता है? ठीक है, कोयम्बटूर, थंजावुर, तिरुचिरापल्ली और केरल। तो 95 क्वेश्चंस देखो, जो दक्षिण भारत का अन्न भंडार कहलाता है ना, वो क्या है भाई आपका? थंजावुर। ठीक है, तमिलनाडु का थंजावुर दक्षिण भारत का अन्न भंडार कहलाता है, साउथ इंडिया का ग्रेनरी कहलाता है। ठीक है, द, और तो इसको ध्यान रखना इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, जर्मन अर्थशास्त्री का नाम बताइए जिसने कृषि स्थिति का अध्ययन किया है, यानी ऐसा अर्थशास्त्री, अर्थ इकोनॉमिक्स, अच्छा तो भाई जिसने कृषि स्थिति का अध्ययन किया। देखो अब एग्जामिनर को अर्थशास्त्रियों के भी नाम पूछने लग गया, पर ये जो नाम है ये सारे हमारे ज्योग्राफी में भी आते हैं। लोश, वेबर, वोन थ्यूनेन, हुअर, तो आप सबको पता है जो भाई कृषि स्थिति वोन थ्यूनेन का कृषि अवस्थिति सिद्धांत, थ्योरी का नाम बताया ना, वोन थ्यूनेन का कृषि अवस्थिति सिद्धांत, जिसमें उसने कृषि का ही तो अध्ययन किया है। ठीक है, किस कैसे एग्रीकल्चर होना चाहिए, बाजार के निकट पहले कौन सी खेती बाड़ी, फिर कौन सी, फिर कौन सी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 97, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने भारतीय मिट्टी को कितने प्रकारों में बांटा है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, सबको पता है इसका आंसर 8 प्रकारों में। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन गाइस, ब्लीजार्ड्स हैं, ब्लीजार्ड्स आपकी एक लोकल विंड है, ये कहाँ पर बहती हैं? तो सहारा में उच्च वेग गर्म पवनें नहीं, ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में तो ब्लीजार्ड बहती ही नहीं है। ध्रुवीय प्रदेशों में उच्च वेग और ठंडी पवनों को कहते हैं ब्लीजार्ड्स। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? ध्रुवीय एरियाज में आपकी जो बहुत तेज तेज ठंडी हवाएं चलती है ना, चिल्ड, उन्हें कहते हैं ब्लीजार्ड्स। ये ब्ली सारे जो पवने हैं मैंने करवा रखे हैं आपको, जोंडा, हबूब, ब्लीजार्ड्स, ठीक है, हरमाटन, और भाई आपकी बहुत सारी हैं और भी अलग अलग नामों से जानी जाती हैं। तो उन सबको हमने जैसे सेंटा आना और भाई विली विलीज, तो दुनिया भर की पवने मैंने आपको पढ़ा रखी है पेड कोर्स में भी। तो भाई पेड कोर्स से रिलेटेड सुन लो जो पहली बार सुन रहे हैं, पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं। अचीवर्स एकेडमी ऐप पर पीजीटी और नेट ज्योग्राफी का पेड कोर्स अवेलेबल है। तो जो बच्चे पेड कोर्स लेना चाहते हैं वो अचीवर्स एकेडमी ऐप ज्वाइन कीजिए। ये मत समझना कि अब देर हो गई है, आप कुछ कुछ मात्र कुछ 25 से 30 वीडियो भी कर जाओगे ना पेड कोर्स में से, तो आपके आराम से 60 में से 45 प्लस नंबर आ जाएंगे, यानी 45 से 50 के बीच में नंबर आराम से आ जाएंगे। ठीक है, बट अब भी लेट करते हो फिर उसके बाद गारंटी नहीं है। और वैसे भी भाई एचटेट जो मुझे जहाँ तक मुझे लगता है पोस्टपोन्ड होगा ही होगा, क्योंकि अभी तक तो फॉर्म ही फिल हो रहे थे। नेक्स्ट आता है गोयट है एक। गोयट बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन बार बार रिपीट हो चुका है, सीधा सुन लो क्या होता है गोयट। समुद्र के अंदर कुछ आपके इस तरीके की कटकदार पर्वत होते हैं जिनका जो ऊपरी सिरा ना चोटी की तरह ना होकर समतल होता है। तो समतल शिखर ज्वालामुखी अंतःसागरीय पर्वत, अंतःसागरीय यानी सागरों के अंदर, तो ऑप्शन नंबर 1 ही हो जाएगा इसका। ठीक है, तो गोएट हाँ हद से ज़्यादा बार एग्जाम में आ चुका है पीजीटी में, तो इसको थोड़ा ध्यान से करके जाना गोएट क्या होता है।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 100, मैग्नीज का उपयोग होता है। भाई मैग्नीज का यूज किसमें किया जाता है? भाई आपके लोहे, स्टील मेकिंग में मैग्नीज का यूज होता है, ठीक है, स्टील मेकिंग में मैग्नीज का यूज किया जाता है। नेक्स्ट आता है भारतीय सर्वेक्षण की स्थलाकृतिक मानचित्रों पर भूमि उपयोग को प्रदर्शित करने की क्या टेक्निक है? हाँ, तो आपके भाई टोपोग्राफिकल जो मैप्स हैं उन पर हमें भूमि उपयोग दिखाना है, तो उसके लिए हम कौन सी विधि का यूज़ करेंगे? रंग यानी कलर्स, शेडिंग, लेटर सिंबल्स या हैशूर। अब हमें क्या दिखाना है पहले ये देखो, हमें भूमि का उपयोग दिखाना है। तो भूमि भाई इस एरिया में हमने ये ये भूमि में इसमें ये है, इसमें ये है, तो इसके लिए ना तो हम शेडिंग यूज़ करेंगे ना अक्षर संकेत। अक्षर संकेत तो आपके किसी पर्टिकुलर चीज़ को दिखाते हैं, हैशूर्स भी, ठीक है, हम यूज़ करेंगे कलर्स का, ठीक है, किसका यूज़ करेंगे हम? कलर्स का। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 102, भूमध्य रेखीय प्रदेशों के लिए कौन सा प्रक्षेप उपयुक्त है? तो भाई भूमध्य रेखीय, ठीक है, जो आपकी भूमध्य रेखा वाला एरिया है उसके लिए कौन सा प्रोजेक्शन आप यूज़ करोगे? तो भूमध्य रेखीय अगर आपको याद हो, हमने बीए में जब अपनी किए थे, जो हम कर रहे थे क्या कहते हैं प्रोजेक्शन, तो उन प्रोजेक्शन में हमने एक बेलनाकार प्रोजेक्शन बनाया था, यानी साइलेंड्रिकल प्रोजेक्शन, कुछ इस तरीके का प्रोजेक्शन था वो, कुछ ऐसे ऐसे, ठीक है, इस तरीके। तो उसमें लिखा हुआ भी था कि भूमध्य रेखीय प्रदेशों के लिए सबसे बेस्ट प्रोजेक्शन यही यूज होता है, ठीक है। तो आंसर होगा हमारा बेलनाकार प्रोजेक्शन यानी साइलेंड्रिकल प्रोजेक्शन। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 103, कौन सी नदी अपने मार्ग परिवर्तन व्यवहार के कारण जानी जाती है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, कोसी नदी बहुत बार अपना रास्ता बदलती है और बाढ़ लाती है बिहार के अंदर, बिहार का शोक भी कहते हैं कोसी नदी को। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 104, निम्न में से सही सुमेलित नहीं है। आपको बताना है कि इसमें से ठीक कौन सा नहीं है। थारू उत्तराखंड, गरासिया राजस्थान, गद्दी हिमाचल प्रदेश, बक्करवाल राजस्थान। तो ये कहीं ना कहीं जनजातियां हैं, ठीक है, राज्यों की। तो अगर हम इसमें देखें कि हमें बताना भाई कौन सी ठीक नहीं है, तो उत्तराखंड में थारू जनजाति के लोग रहते हैं, राजस्थान में गरासिया के, हिमाचल प्रदेश में गद्दी के, बट बक्करवाल जो आपकी है ये I think आपके या जम्मू कश्मीर के साइड बक्करवाल जनजाति देखी जाती है, तो राजस्थान इसका आंसर नहीं रहेगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 105, ज्वारीय भीति पाई जाती है यानी टाइडल बोर्स ओक्यूरिन। तो जो टाइडल बोल्स हैं, बोर्स हैं, जो भीति है वो पाई जाती है नदी मुखों में, वितल्ले मैदानों में, मध्य महासागरीय कटक में या कहीं भी पाई जा सकती है। तो जो आपकी ज्वारीय भीति होती है ना, वो आपके नदी मुखों में पाई जाती है, यानी रिवर जो माउथ होते हैं उनमें देखने को मिलती है ज्वारीय भीति। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बंगाल की खाड़ी में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को जाना जाता है। भाई सिंपल सा क्वेश्चन, इसका क्वेश्चन का जवाब भी अगर किसी का गलत हुआ ना तो गलत होगा ही। अब ध्यान से देखो, अब आपको कैसे क्वेश्चन अब हटाओगे। देखो बंगाल की खाड़ी में पूछा है, हम नॉर्मल तौर पर अपने यहाँ चक्रवातों को चक्रवात के नाम से ही जाना जाता है ना, बट यहाँ पर देखोगे पहला ऑप्शन क्या है, टाइफून। भाई टाइफून तो आपके जापान, चाइना, टोर्नेडो भाई संयुक्त राज्य अमेरिका, विली विलीज ऑस्ट्रेलिया, रह गया क्या अवदाब। तो आंसर क्या होगा, अवदाब। तो इस तरीके से अगर आपको तीन का पता है कि ये अलग अलग इन एरियाज में जाने जाते हैं तो चौथा आप अपने आप से भी ठीक कर सकते हो। तो क्या आंसर आ जाएगा, अवदाब, डिप्रेशंस। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 107, अंकलेश्वर तेल क्षेत्र समीप है। जो अंकलेश्वर तेल क्षेत्र है वो किसके समीप है, तो देखते हैं ऑप्शन डिगबोई के, सूरत के, अहमदाबाद के या मुंबई के। अब ध्यान से देखो, डिगबोई आपका असम में पड़ता है, ये गुजरात में, ये भी गुजरात में और ये महाराष्ट्र में। और जो अंकलेश्वर तेल क्षेत्र है ये भी आपका गुजरात में ही पड़ता है, ठीक है, गुजरात में ही पड़ता है। बट अगर इसकी आंसर की बात करें तो इसका आंसर होगा भाई सूरत, ठीक है, सूरत के निकट पड़ता है। आंसर क्या होगा, सूरत। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 108, विश्व का कौन सा सांस्कृतिक क्षेत्र राज्य यूरोपियन क्षेत्र राज्य के समान है? कौन सा सांस्कृतिक क्षेत्र है भाई, एशियन, अफ्रीकन, चाइनीज, ऑस्ट्रेलियन। कौन सा सांस्कृतिक क्षेत्र राज्य यूरोपियन क्षेत्र या राज्य के समान है? तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन इसका आंसर होगा, ठीक है। ये जो सांस्कृतिक क्षेत्र है ये राज्य यूरोपियन क्षेत्र राज्य के राज्य के इक्वल है, ठीक है। क्या आंसर रहेगा, ऑस्ट्रेलियन। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 109, अजोव सागर निम्न का सीमांत सागर है। सीमांत यानी चारों ओर से कवरअप किया गया है, मार्जिनल सी है ये, ठीक है। अजोव सागर ये मैंने आपको यूट्यूब चैनल पर जब मैंने आपको कॉन्टिनेंट पढ़ाए थे, आपके महासागर मैंने पढ़ा रखे हैं, तब मैंने अजोव सागर भी पढ़ा रखा है आपको। 109 क्वेश्चन अजोव सागर पढ़ा रखा है। तो भाई ये पड़ता है आपका अटलांटिक महासागर में। किस महासागर में पड़ता है अजोव सागर? अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 110, कौन सा राज्य नारियल तेल के उत्पादन में अग्रणी है? यानी जो नारियल तेल है उसका उत्पादन, अब नारियल का तो सबको पता है भाई केरल अग्रणी है। अब नारियल तेल में भी किसको डालोगे आप? केरल को ही, ठीक है। नारियल तेल में भी किसको डालेंगे? केरल को ही, क्योंकि नारियल सबसे ज़्यादा केरल में होते हैं तो नारियल तेल भी सबसे ज़्यादा केरल में ही होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 111, कौन सा एक पहाड़ी पार्श्व ढाल का तत्व है? मोनोडनोक, भाई मोनोडनोक, मोनोडनोक रेगुर काली मिट्टी को बोलते हैं। निक पॉइंट आपका जो हम बात करें नदी का लास्ट पॉइंट होता है निक पॉइंट, जब नदी डेल्टा की स्थिति में पहुंच जाती है। और मोनोडनाक भी वहीं पर बनते हैं, मोनोडनाक भी डेविस का आपने आकृतिक चक्र पढ़ा हो तो। अब आ गया फ्री फेस, जो ये मुक्त मुख है यही माना जाता है एक पहाड़ी के पार्श्व ढाल का तत्व, ठीक है। हिल साइड स्लोप का एक एलिमेंट माना जाता है मुक्त मुख यानी फ्री फेस। ये तीनों तो आपको मैंने समझा दिया अलग अलग, मुक्त मुख रहेगा इसका आंसर।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 112, एशिया के सुदूर उत्तर में क्या प्रभावपूर्ण क्रियाकलाप है? भाई एशिया के सुदूर उत्तर की बात करें, सुदूर उत्तर यानी आपके साइबेरिया, ठीक है, तो वहाँ पर क्या प्रभावपूर्ण क्रियाकलाप है सुदूर उत्तर में एशिया के? तो रूस वाला पार्ट भी आ जाता है, कुछ आपके ये जापान वाले इधर और बीच वाला। तो खेती तो लोग करते नहीं है वहाँ पर, लकड़ी काटना भी नहीं है, विनिर्माण भी नहीं है, शिकार करना और मछली पकड़ना, हंटिंग एंड फिशिंग, सुदूर उत्तर में यही महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है, ठीक है। शिकार और मछली, ठंडा इलाका है ना, तो वहाँ पर मछलियाँ और अपना शिकार करके लोग अपना जीवन बिताते हैं, साइबेरिया एशिया की बात करें तो। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 113, कौन से महासागर में धाराओं की दिशाएँ मौसमी है? Direction the current changes seasonally, यानी मौसमी है। तो आप सबको पता है भारत जो मानसून की वजह से ही जो हिंद महासागर की जो धाराएँ हैं वो मौसमी है, है ना। मानसून चेंज कर देता है और फिर लौटता हुआ मानसून चेंज करता है, तो लौटते हुआ मानसून और मानसून के आने से पूरे हिंद महासागर, जो हिंद महासागर का जो उत्तरी गोलार्ध वाला पार्ट है उसकी सारी, जैसे जब आपका आता है ना मानसून तब उसकी डायरेक्शन ये वाली हो जाती है हिंद महासागर की, ठीक है, ये वाली। और जब जैसे ही मानसून चला गया तब डायरेक्शन आपकी क्या होती है, जैसे मानसून आपका इधर से आया तो डायरेक्शन ये उल्टी हो जाती है इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी चीज़ें चलती है हिंद महासागर में। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, हिंद महासागर। नेक्स्ट आता है भाई क्वेश्चन 114, इकोलॉजी शब्द का यूज सबसे पहले किसने किया? तो अगेन रिपीटेड क्वेश्चन और आंसर सीधा हो जाएगा, टॉन्सले महोदय ने सबसे पहले इकोलॉजी वर्ड का यूज किया था। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 115, सर्वाधिक पशु जनसंख्या के साथ देश का नाम बताइए। भाई ऐसे देश का नाम बताना जहाँ पर सबसे ज़्यादा पशु जनसंख्या है, तो हमारा आंसर होगा भारत, ठीक है, हमारा आंसर होगा भारत। इनमें से यूएसए, अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया में सर्वाधिक जो पशु है जनसंख्या है वो हमारे इंडिया में ही है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 116, चीन में चाय की खेती के बारे में क्या सत्य है? चाय के बड़े बगान हैं, लगभग घरेलू खेती है, स्थानीय उत्पादक प्रक्रिया नहीं है, भारत से प्रारंभ है। तो चीन में चाय की खेती के बारे में हमें सत्य कथन चूज करना है, यानी लगभग बिल्कुल करेक्ट कथन देखना है। तो लगभग घरेलू खेती की तरह भाई चीन में चाय की खेती की जाती है, ठीक है, ऑलमोस्ट हाउस होल्ड फार्मिंग होती है वहाँ पर, तो घरेलू खेती की तरह। नेक्स्ट आता है यूएसए का डेट्राइट क्षेत्र प्रसिद्ध है। एक तो बात है, आप सभी है ना पेपर देने से पहले जापान का डेट्राइट, यूएसए का डेट्राइट, हर कंट्री जो मेन मेन कंट्री है ना उन सब का डेट्राइट जरूर देख के जाना। ये जो डेट्राइट एरिया होता है काफ़ी फेमस होता है। तो ये फेमस होता है भाई किसके लिए, जो यूएसए का डेट्राइट एरिया है, लोहा इस्पात, जलपोत निर्माण, मोटर कार, पेट्रो रसायन। तो जो यूएसए का डेट्राइट एरिया है वो मोटर कार के लिए फेमस है, ऑटोमोबाइल्स के लिए फेमस है। आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 118, जब वायु तापमान बढ़ता है तो सापेक्षिक आर्द्रता क्या होगी? ठीक है भाई, क्वेश्चन देखो, बढ़ती है घटती है, परिवर्तन नहीं होता, शायद बढ़ती है या घटती है। तो देखो एक चीज़ बताऊंगी, आंसर रहेगा घटती है। जब भी आपका वायु का टेम्परेचर बढ़ता है तो वायु क्या होगी, गर्म, गर्म वायु होगी, ठीक है। अब वो गर्म हवा होगी तो गर्म हवा होते ही बादल बन जाते हैं, जलवाष्प, हाँ, और उसके बाद आपकी ब-, वर्षा हो जाती है। तो जो सापेक्षिक आर्द्रता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, वो क्या हो जाती है, घट जाती है, यानी वायु में नमी की मात्रा कम हो जाती है। सर्दियों में वायु में नमी की मात्रा ज़्यादा होती है ना, और गर्मियों में आपके कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, यानी वायु में नमी बहुत कम होती है। तो गर्म वायु का टेम्परेचर बढ़ेगा, वायु गर्म होगी तो आर्द्रता कैसी होगी, घटेगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 119, निम्न में से कौन सा वृहत संचलन का हिस्सा नहीं है, मास मूवमेंट का हिस्सा नहीं है भाई, बताओ। स्लम्पिंग, अवपतन, पंख प्रवाह, अपत्रीकरण या अपदलन या भूसंकलन। तो इसकी बात करें ना, जो आपका अपत्रीकरण या अपदलन होता है, एक्सफोलिएशन होता है, ये आपके मास मूवमेंट का पार्ट नहीं होता। बाकी अवपतन, पंख प्रवाह, भूसंकलन, जैसे क्या होता है मास मूवमेंट, मास मूवमेंट यानी कोई भी पहाड़ी, भाई नदी के, पानी के कटाव के द्वारा या भूकंप की वजह से, या जब पहाड़ी अपने स्थान से खिसक जाती है, ठीक है, खिसक जाती है। अब आप ये चीज़ें देखते हो ना कि पहाड़ी इलाकों में सड़कें बंद हो गई है, कोई ये वाली पहाड़ी गिर गई है, सड़क सारी, रास्ता बंद हो गया है, तो वहाँ रुकना, अब वहाँ यात्री बंद रुक गए हैं, ठीक है, तो काफ़ी यात्री को रुकना पड़ रहा है। तो ये चीज़ें आप देखते हो, तो ये सब कुछ आपके मास मूवमेंट से रिलेटेड है, समझ रहे हो ना। तो अवपतन, पंख प्रवाह और भूसंकलन, ये सारी चीज़ें आपकी अलग-अलग तरह की आकृतियाँ हैं जो कि मास मूवमेंट के दौरान बनते हैं। जब, जब ये अपत्रीकरण की बात करें, अपदलन, ये आपका मास मूवमेंट में नहीं आता। नेक्स्ट आता है 120, भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणतम सीमा क्या है? तो भाई 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से है भारत, तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक भारत की अक्षांशीय विस्तार है। और देशांतरीय विस्तार की बात करें, 68 डिग्री 7 मिनट पूर्वी देशांतर से 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर तक भारत का देशांतरीय विस्तार है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 121, क्या मापने के लिए प्लानीमीटर का यूज किया जाता है? भाई प्लानीमीटर, तो प्लानीमीटर का यूज किसके लिए किया जाता है? मानचित्र पर दिशाएं, भाई दिशाएं दिखाने के लिए तो दिश मीटर होता है आपका, दूरियां मापने के लिए भी नहीं, ऊंचाई मापने के लिए भी नहीं, मानचित्र पर एरिया को मापने के लिए प्लानीमीटर का यूज होता है। प्लानीमीटर का यूज आप सभी बीए में कर चुके हो, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 122, क्षोभ सीमा की ऊंचाई अधिक होती है कहाँ पर? भूमध्य रेखीय क्षेत्र में, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में, ध्रुवीय क्षेत्र में या मध्य अक्षांशीय क्षेत्र में। तो भाई जो आपका भूमध्य रेखा पर क्षोभ सीमा की ऊंचाई सबसे अधिक होती है, ठीक है। ध्रुवों पर देखो आप क्षोभ मंडल की बात करें तो क्षोभ मंडल की आपकी भूमध्य रेखा पर ज़्यादा होती है, 15 से 18 किलोमीटर, और भाई आपकी ध्रुवों पर 8 किलोमीटर के लगभग होती है। और क्षोभ मंडल के ऊपर ही तो होती है क्षोभ सीमा, तो क्षोभ सीमा की ऊंचाई भूमध्य रेखा पर अधिक होती है और ध्रुवों पर कम होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कोयले के निर्माण की प्रथम अवस्था कौन सी है? यानी सबसे बेस्ट क्वालिटी का कोयला भाई एंथ्रासाइट कोयला। रुको, कोयले के निर्माण की प्रथम अवस्था पूछी गई है, तो पर, कोयले के निर्माण की, तो आंसर हमारा पिट कोयला रहेगा। ठीक है, देखो अभी समझाती हूँ आपको किस तरीके से एग्जामिनर ने पूछा है ये। कोयले के निर्माण की प्रथम अवस्था, लकड़ी से कोयले के निर्माण की पहली जो अवस्था है वो पिट कोयला है। लकड़ी से कोयला बनना, जो, जो पिट कोयला होता है ना, ये बिल्कुल लकड़ी जैसा ही होता है। ठीक है, बस कुछ ही गुण मिल अलग होते हैं इसमें, यानी ये कहीं ना कहीं फर्स्ट स्टेज को दिखाता है कोयले के निर्माण की। ठीक है, देखो सेकंड स्टेज होती है आपकी लिग्नाइट, और थर्ड स्टेज होती है बिटुमिनस, और फोर्थ होती है एंथ्रासाइट। और एंथ्रासाइट कोयला सबसे बेस्ट क्वालिटी का कोयला होता है, 98% कार्बन की मात्रा होती है और जलते समय नीली लो देता है, बिल्कुल भी राख नहीं छोड़ता और धुआं भी नहीं छोड़ता, तो बेस्ट क्वालिटी का कोयला होता है। बट हमारे इंडिया में जो कोयला पाया जाता है वो बिटुमिनस टाइप का ज़्यादा पाया जाता है। ठीक, तो भारत में भाई बिटुमिनस टाइप का कोयला पाया जाता है। ठीक है, और कोयले के निर्माण की प्रथम अवस्था कौन सी होती है? पिट कोयला। तो सभी के बारे में मैंने आपको बता दिया है। और एक क्वेश्चन और आता है, तमिलनाडु के नवेली में कौन सा कोयला मिलता है? तो भाई लिग्नाइट कोयला मिलता है, तमिलनाडु के नवेली में लिग्नाइट कोयला देखने को मिलता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 124, हाँ, थियोडो, थियोडोलाइट से माप सकते हैं। थियोडोलाइट से आप क्या माप सकते हो? लंबवत कोण, समानांतर कोण, कोण नहीं समानांतर और लंबवत कोण। तो भाई अगर हम बात करें ना थियोडोलाइट से हम समानांतर और लंबवत कोण, हॉरिजॉन्टल और वर्ट, जो वर्टिकल आपके एंगल्स हैं उन सबको माप सकते हैं थियोडोलाइट से। तो न्यू क्वेश्चन है, ध्यान से देख लेना इसको भी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 125, मिट्टी की पीएच के द्वारा क्या ज्ञात होता है? भाई हम पीएच निकालते हैं ना मिट्टी का, तो उससे हमें क्या पता चलता है मिट्टी की पीएच के द्वारा? उसकी रासायनिक प्रतिक्रिया, कि मिट्टी में कौन से केमिकल है, कौन सी अगर हम बात करें उत्पादकता नहीं होती पीएच के द्वारा हमें रासायनिक, जैसे हमें वाटर का पीएच निकालते हैं तो उससे हमें क्या पता चलता है कि कितना उसमें रस, केमिकल है पानी के अंदर या कैसा, हर एक चीज़ का हम ब्लड का निकालते हैं, समझ रहे हो ना। तो रासायनिक प्रतिक्रिया का पता चलता है, केमिकल रिएक्शन का पता चलता है पीएच के द्वारा किसी भी चीज़ के। तो मिट्टी के पीएच के द्वारा भी रासायनिक प्रतिक्रिया का पता चलता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 126, कौन सी फसल की किस्म निकोटीना रस्टिक्स कहलाती है? निकोटीना रस्टिक्स, कॉफी, कोको, रबड़, तंबाकू। तो देखो ये नया नया क्वेश्चन है, और मैं भी यही कहूँगी कि मैंने भी इस तरीके का क्वेश्चन पहली बार ही देखा है गाइस, क्यों झूठ बोलूँ। तो ये आपकी तंबाकू की है, ठीक है, निकोटीना रस्टिक्स, ठीक है, ये किस्म है किसकी? तंबाकू की। और तंबाकू सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है? आंध्र प्रदेश में। सेकंड नंबर पर तमिलनाडु आता है। तो आंसर क्या रहेगा? तंबाकू।
और भाई तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? यानी आपका तंबाकू छोड़ो दिवस इकतीस मई, इकतीस मई याद रखना, ये भी बहुत पूछा जाता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 127, मृदा की समानांतर परतें कहलाती हैं। जो मिट्टी की समानांतर परतें हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो मृदा क्षैतिज परतें। देखो समानांतर परतें यानी हॉरिजॉन्टल लेयर्स, तो आपने पढ़ी भी होगी इस तरीके से, एक का स्तर, खा स्तर, गा स्तर मिट्टी बनने की अवस्थाएँ दिखाती हैं। तो ये सारी आपकी क्षैतिज में होती हैं, हॉरिजॉन्टल शेप में होती हैं। तो आंसर रहेगा मृदा क्षैतिज पवनी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 128, निम्न में से कौन सा वायु राशि के वर्गीकरण में महत्वपूर्ण नहीं है? तो वायु राशियों के वर्गीकरण में तापमान, आर्द्रता, उद्गम क्षेत्र, दबाव। तो वायु राशि के वर्गीकरण में भाई तापमान के आधार पर तो गर्म और ठंडी वायु राशि आपका वर्गीकरण होता ही होता है, और आर्द्रता के आधार पर भी होता है, ठीक है। उद्गम क्षेत्र के आधार पर भी आपकी वायु राशियों का वर्गीकरण होता है। दबाव के आधार पर वायु राशियों का वर्गीकरण कभी भी नहीं देखा गया है, क्योंकि ये मैंने पेड कोर्स में आपको जो एयर मास है वो पूरा डिटेल से पढ़ा रखा है, बर्गनीज का भी और आपका टिवार्था का भी, बर्गरान का भी, तो बहुत बहुतों के मैंने आपको वायु राशियों के वर्गीकरण करा रखे हैं, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान से करके जाना। नेक्स्ट आता है one hundred question one hundred twenty nine, one ratio fifty thousand की मापनी के साथ स्थलाकृतिक मानचित्र पर समोच्च रेखाओं का अंतराल क्या है? भाई वन रेसो फिफ्टी थाउजेंड है आपका आर एफ, ठीक है। तो इस पर हमें बताना है कि जो हमारी कंटूर्स हैं उनका अंतर बताना है कि कितने अंतर पर आप कंटूर्स खींचोगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा 20 मीटर। यहाँ पर क्या आंसर होगा? 20 मीटर, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, ऊर्जा का अधिकांश पर्याप्त स्रोत है। ऊर्जा सबसे ज़्यादा इन ऑप्शंस में से किससे मिलती है? तेल से, जैव समूह से, कोयला से, सूर्य से। तो बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, सबको पता है भाई सूर्य ऊर्जा का एक अनलिमिटेड स्रोत है, ठीक है। कोयला भी कभी ना कभी खत्म हो जाएँगे, बायोमास भी और ऑयल भी, बट सूर्य ऊर्जा चलती रहेगी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 131, अफ्रीका में प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ठीक है, अफ्रीका में प्राकृतिक रबड़ की बात करें तो सबसे बड़ा जायरे, तंजानिया, लिबेरिया और इथोपिया, तो आंसर होगा लिबेरिया। अफ्रीका में प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक कंट्री लिबेरिया, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 132, कौन सी नदी प्रसिद्ध संगमरमर प्रपात बनाती है? तो भाई बड़ा ही फेमस क्वेश्चन है, नर्मदा नदी। आंसर क्या होगा? हमारी जो नर्मदा नदी है वो संगमरमर प्रपात बनाती है, धुआंधार जल प्रपात भी यही बनाती है, सरदार सरोवर डैम भी इस पर बन रहा है, ठीक है। ओंकार जो ओंकारेश्वर, ओंकारेश्वर डैम भी है भाई, और ओंकारेश्वर डैम के पास एक तैरता हुआ सौर प्लांट भी लगाया जा रहा है नर्मदा नदी पर, और ये ये हम कह सकते हैं भारत का सबसे बड़ा सौर प्लांट होगा जो कि किसी रिवर पर तैरता हुआ लगाया जा रहा है, ठीक है। यानी आपकी जो सौर पैनल है वो तैर रही है नर्मदा नदी में, तो इस तरीके का सौर प्लांट की भी स्थापना की जा रही है नर्मदा नदी पर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 133, किस स्थान पर सर्वाधिक दैनिक और वार्षिक तापमानांतर होता है? सर्वाधिक दैनिक और वार्षिक तापमान, तापमान होता है, तो यानी दिन में सबसे ज़्यादा तापमान और वार्षिक तापमान भी सर्वाधिक पूछा गया। कोलकाता, मुंबई, चेन्नई, अमृतसर। अब यहाँ पर देखो जो कोलकाता है ये ना, ये भी कहीं ना कहीं समुद्र के किनारे हैं, मुंबई भी समुद्र के किनारे, चेन्नई भी समुद्र के किनारे, बट अमृतसर ये आपका पंजाब में और बिल्कुल महाद्वीप के, जो आपका देश के भारत के कति सेंटर में है, यानी महाद्वीपीय जलवायु है यहाँ पर, है ना। हाँ ठीक है। और यानी महाद्वीपीय जलवायु कैसी होती है, जब गर्मियों में अधिक गर्मी और सर्दियों में अधिक सर्दी। तो सर्वाधिक दैनिक और वार्षिक तापमान तो कहाँ देखने को मिलेगा इन सारे ऑप्शंस में? अमृतसर में। और भाई कोलकाता, मुंबई, चेन्नई ये समुद्र के निकट है, इसीलिए यहाँ ना तो अधिक सर्दी होती है ना ही अधिक गर्मी होती है, तो भूमध्य सागरीय जलवायु यहाँ कही जाती है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 134, निम्न में से किसी एक में सड़कों का न्यूनतम घनत्व है। तो आपको बताना है सड़कों का न्यूनतम घनत्व, ठीक है, इनमें से किसमें है? ऑप्शंस में देख लेते हैं, मिजोरम, जम्मू कश्मीर, असम, अरुणाचल प्रदेश। तो भाई इसका जो राइट आंसर होगा जम्मू कश्मीर। देखो मिजोरम, असम, अरुणाचल प्रदेश ये आपके उत्तर पूर्वी राज्य हैं, बट जो जम्मू कश्मीर है यहाँ पर सड़कों का न्यूनतम घनत्व है, क्योंकि बर्फीला एक इलाका है ज़्यादा जम्मू कश्मीर में, आप सबको पता है ठंडी ज़्यादा है। लेह लद्दाख तो अब तो अलग हो गया है, अब तो ये केंद्र शासित प्रदेश बन गया है ना जम्मू कश्मीर। तो ध्यान रखना इस चीज़ को, सबसे कम सड़कों का घनत्व जम्मू कश्मीर में है, यानी सड़कों का बिछा हुआ जाल की बात करें तो वो सबसे कम है जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 135, सागर में सर्वाधिक प्रचुर अवयव या घटक क्या है? कैल्शियम, सोडियम, क्लोराइड, क्लोरीन और पोटाशियम। तो भाई सागर की बात करें तो सबसे प्रचुर मात्रा में क्या है? क्लोरीन, ठीक है, क्या है? क्लोरीन। क्या हो जाएगा? नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 136, महासागरों में लवणता अधिकतम होती है। तो जो महासागरों में जो सैलिनिटी है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है किस एरिया में? हद से ज़्यादा बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन, भूमध्य रेखीय एरिया में, उष्णकटिबंधीय आपके प्रदेशों में और आपके भाई शीतोष्ण में या ध्रुवीय प्रदेशों में। तो इस तरीके से आए तो आंसर हमारा क्या होगा? उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में, यानी ट्रॉपिकल रीजन्स में। तो क्योंकि देखो भूमध्य रेखा के आसपास वाला तो एरिया ये हो गया भूमध्य रेखीय प्रदेश, और उससे ऊपर यानी 5 डिग्री से ऊपर वाला एरिया आपका ट्रॉपिकल रीजन्स में आ गया, तो आंसर हम इसे डालेंगे ना कि शीतोष्ण को, क्योंकि कर्क और मकर रेखाओं के लगभग पास में ही सबसे ज़्यादा आपकी लवणता देखी जाती है। तो 10 डिग्री से मैं बात करूं कर्क रेखा और 10 डिग्री साउथ में मकर रेखा तक आपकी, अ, सबसे ज़्यादा लवणता देखने को मिलती है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 137, कौन से राज्य में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या सर्वाधिक है?
उड़ीसा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार। तो भाई कौन से राज्य में है सबसे ज़्यादा? अगर आपकी अनुसूचित जनजाति की बात करें तो आंसर होगा हमारा मध्य प्रदेश, एमपी। ठीक है, इन ऑप्शंस में से आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश में अनुसूचित जनजाति की संख्या अधिक है। नेक्स्ट आता है मुंबई में किस महीने में अधिकतम ताप होता है? भाई मार्च, अप्रैल, मई, जुलाई। वैसे तो मुंबई आपका सागरीय तट पर है, फिर भी अगर सबसे अधिकतम टेम्परेचर की बात करें तो मई में होता है। और हमारे हरियाणा में भी सबसे अधिकतम टेम्परेचर कब होता है भाई? मई महीने में ही होता है, तो याद रखना। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 139, किस पेटी में भारी अभियांत्रिक उद्योग संकेंद्रित है? कोलकाता आसनसोल, जमशेदपुर आसनसोल, कानपुर लखनऊ, मुंबई पुणे। तो इसका आंसर भी आप सभी जानते हो, जमशेदपुर आसनसोल। देखो Tata iron and steel company, आपकी Indian iron and steel company, TISCO, ISCO और भाई आपकी एक और आती है और Tata iron and steel company, Indian Visvesvaraya iron and steel company, और इनके अलावा भी छत्तीसगढ़ में भी आपके झारखंड में, पश्चिम बंगाल में, तो आपका पूरी तरह से एक इंडस्ट्री बहुत हैवी बसी हुई है वहाँ पर। ठीक है, तो आंसर क्या होगा? जमशेदपुर आसनसोल, ये पश्चिम बंगाल और झारखंड वाला इलाका है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, पाक जल संयोजी भारत को अलग करता है। तो जो पाक स्ट्रेट है भारत को किससे अलग करती है? देखो वो पाकिस्तान से नहीं करेगी, पाक स्ट्रेट भारत को श्रीलंका से अलग करती है, तो ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट होगा। पाकिस्तान से, ठीक है, हमारी रेड क्लिफ लाइन है, और बांग, बांग्लादेश से भाई तीन बीघा कॉरिडोर है, ठीक है, ध्यान रखना इन सब चीज़ों को। और पाक जल स्ट्रेट हमारी श्रीलंका से है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 141, परागामी तरंग सिद्धांत का संबंध है। जो परागामी तरंग सिद्धांत है वो धाराओं से रिलेटेड है, ज्वार से, प्रवाल भित्तियों से या लहर अपरदन से। तो राइट आंसर होगा ज्वार से। जो परागामी तरंग सिद्धांत है ये ज्वार उत्पत्ति से रिलेटेड सिद्धांत है कि ज्वार की उत्पत्ति कैसे होती है, किस तरीके से आपके टाइड पैदा होते हैं। तो टाइड से रिले से उत्पत्ति से रिलेटेड काफ़ी थ्योरीज हैं और उन्हीं में से एक है परागामी तरंग सिद्धांत। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 142, इस्पात का महत्वपूर्ण उत्पादक एशियाई देश कौन सा है? ठीक है, स्टील का आपको बताना है, ऐसी कौन सी एशियन कंट्री है महत्वपूर्ण उत्पादक। ऑप्शंस देख लेते हैं, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, जापान और सऊदी अरब। तो इस्पात की अगर महत्वपूर्ण उत्पादक एशियाई कंट्री की बात करें तो आंसर हमारा आएगा भाई जापान। ठीक है, सऊदी अरब में तो देखो तेल वेल ही होता है, तो ये तो माइनस हो जाएगा। इंडोनेशिया का आप कभी नाम सुनते भी हो इंडस्ट्रीज वगैरह में, और पाकिस्तान तो वैसे ही, तो आंसर हमारा सीधा जापान होना था। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 143, कुरील गर्त स्थित है। अब ये कुरील गर्त, कुरिल ट्रेंच बतानी है आपको, प्रशांत महासागर की हैं ये सारे के सारे। और देखते हैं उत्तर पूर्वी प्रशांत में, उत्तर पश्चिमी प्रशांत में। तो जो कुरिल गर्त है ना आपकी, जो ट्रेंच है वो आपकी उत्तर पश्चिमी प्रशांत में है। क्या रहेगा भाई? ऑप्शन नंबर बी, उत्तर पश्चिमी प्रशांत कौन से वाला पार्ट कहोगे? हम ये कह सकते हैं कि जो जापान से निकट वाला, जहां पर आपकी मेरियाना ट्रेंच भी है, उससे उत्तर वाला पार्ट है, वहां पर है आपकी कुरिल गर्त, ठीक है, जापान की साइड वाला।
नेक्स्ट आता है question number one hundred forty four, foot loose उद्योग का कौन सा उदाहरण है? फुट लूज, तो भाई फुट लूज उद्योग का आपको एग्जाम्पल बताना, जल शक्ति उत्पादन, रासायनिक उद्योग, इलेक्ट्रॉनिक उद्योग, उर्वरक उद्योग। तो जो फुट लूज है उस वो है हमारे इलेक्ट्रॉनिक उद्योग। फुट लूज उद्योग आपके ये कह सकते हो कि जिसमें आपके बहुत ज़्यादा वेस्टेज या कुछ इसी तरीके के उद्योग होते हैं, ठीक है, तो इन्हें इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों को इसमें शामिल किया जाता है फुट लूज उद्योगों में। नेक्स्ट आता है भाई भारत के ज्वालामुखी द्वीप का नाम बताओ। तो भाई भारत का ज्वालामुखी द्वीप नारकोंडम, न्यू मुरे, पाम्बन और रामेश्वरम। तो भाई ये दोनों तो आइलैंड है, पाम्बन और रामेश्वरम, ठीक है, और न्यू मरे भी क्या है, आइलैंड है, और जो नारकोंडम है ये क्या है, भारत का एक ज्वालामुखी द्वीप है। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन। भारत का सक्रिय जो एकमात्र ज्वालामुखी है वो कौन सा है, बैरन ज्वालामुखी। आंसर क्या होगा, बैरन ज्वालामुखी। नेक्स्ट आता है question number one hundred forty six, अपरदनीय स्थल रूपों की रचना के लिए कौन से बल उत्तरदायी है? ठीक है, जो इरोजनल आपके लैंडफॉर्म है उनको बनने के लिए कौन सा आपका फोर्स रिस्पॉन्सिबल है? अंतर्जातीय बल, बाह्य जातीय बल, विवर्तनिक बल, ज्वालामुखी बल। बल। तो यहाँ पर बात करें जो आपके अपरदन के लिए, अपरदन तो देखो हमारी पृथ्वी के बाहर होता है ना, पृथ्वी के अंदर तो नहीं होता, तो कौन से बल यूज होंगे? ज्वालामुखी बल भी यूज नहीं होंगे, ज्वालामुखी बल तो ज्वालामुखी फटेंगे ना, और विवर्तनिक बल, टेक्टोनिक बल, ये तो भूकंप और ज्वालामुखी लाते हैं, और अंतर्जातीय बल इनकी वजह से तो आपके भूकंप और ज्वालामुखी और और भी घटनाएं, फोल्ड वलन ये पैदा होते हैं। बट बात करें बाह्य जातीय बल यानी एक्सोजेनेटिक जो फोर्सेस होते हैं यही अपरदन करते हैं। एक्सोजेनेटिक फोर्सेस यानी वायु, पवन, हिमानी, नदी, ये आपके एक्सोजेनेटिक फैक्टर्स हैं जो कि अपरदन करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी रहेगा। नेक्स्ट आता है question number one hundred forty seven, Rihand परियोजना किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर। ये मैंने अभी आपको पढ़ाई भी थी ये परियोजना। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा गाइस, यूपी, यानी उत्तर प्रदेश की परियोजना है रिहंद परियोजना। नेक्स्ट आता है question number forty eight, one hundred लगा लियो भाई। तापीय भूमध्य रेखा की औसत स्थिति क्या है? भूमध्य रेखा की औसत स्थिति, तापीय, तापीय लिख दिया है वर्ड, खाली भूमध्य रेखा नहीं पूछी है। जीरो डिग्री, पाँच डिग्री उत्तर, दो डिग्री दक्षिण, पाँच डिग्री दक्षिण। तो बड़ा ही अजीब सा क्वेश्चन है, बट इसका जो राइट आंसर माना गया था वो था पाँच डिग्री उत्तर। तापीय भूमध्य रेखा की औसत स्थिति, औसत पूछी गई है तो पाँच डिग्री उत्तर इसका आंसर माना गया एचएसएससी के द्वारा। नेक्स्ट आता है question number one hundred forty nine, हिमानी अपरदन का सबसे महत्वपूर्ण घटक क्या है? अपरदन पूछा गया है, अपरदन, उत्पाटन, आपका अप अपक्षरण, अपघर्षण, जमना या पिघलना। तो भाई उत्पाटन यानी प्लंकिंग, प्लंकिंग में क्या करती है, जो ग्लेशियर्स हैं वो बहुत सारे, जो कोई मान लो कोई पहाड़ी है उस पर कोई पत्थर है, उस पत्थर को अपने साथ उसको फाड़ के उखाड़ के अपने साथ जब ले जाती है, यानी फाड़ना और उखाड़ना, तो उसे ही उत्पाटन क्रिया में शामिल किया जाता है। तो ये अपरदन हो गया ना, उसने उस पत्थर को वहां से हटा दिया ना ग्लेशियर ने, तो क्या हुआ, अपरदन हो गया। तो इसमें वो फाड़ के या अपने साथ उखाड़ के ले जाती है तो उसे कहते हैं उत्पाटन क्रिया, ग्लेशियर द्वारा निर्मित उत्पाटन क्रिया। नेक्स्ट आता है कोहरा। तो भाई ये लास्ट क्वेश्चन है आज के वीडियो का। कोहरा है ओस का रूप, निम्न सत्री मेघ, कपासी मेघ, कपासी वर्षा मेघ। तो जो कोहरा है वो आपके मेघ तो नहीं होते ना, ठीक है, वो मे, मेघ थोड़ी ना होते, वो क्या होते हैं आपकी ओस का एक रूप होते हैं, ठीक है। तो कोहरा क्या होते हैं, सॉरी जो कोहरा ओस तो आपकी अलग होती है, ओस तो ओस की बात करें तो वो तो घास पर पड़ी हुई रहती है, ओस तो ओस से किसानों के कपड़े गीले हो जाते हैं। निम्न सतरी मेघों की श्रेणी में डाला जाता है कोहरा को, ठीक है। निम्न सत्र, निम्न स्तर यानी बिल्कुल नीचे लेवल पर हमारी जमीन के निकट ही आपके मेघ, मेघ में ही डाल देते हैं इनको। बा, बाकी आपके मेघों में जो ये कपासी मेघ, कपासी वर्षा ये तो काफ़ी ऊंचाई पर बनते हैं। कोहरा की बात करें तो ये हमारी ज़मीन के निकट बनता है, इसलिए इसे निम्न सतरी मेघों में आप डालोगे। ऑप्शन नंबर बी रहेगा भाई, ऑप्शन नंबर ओस ए वन मत डालना, ठीक है। तो ये थे आपके 150 क्वेश्चंस और हमारा 2012 का पीजीटी ज्योग्राफी का क्वेश्चन पेपर जो कंप्लीट मैंने आपको करा दिया है। कोई इशू हो तो कमेंट बॉक्स पर आप मुझे कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और शेयर तो ज़रूर से ज़रूर क्या करो ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ सकें। आप ही शेयर करोगे ना, मेरा काम है वीडियो बनाना, पर शेयर करना तो आपका काम है ना, तो प्लीज़ गाइस शेयर कीजिए, ठीक है। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day, okay bye bye.